आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग आज इतने कम समय में आज यहाँ आ सके और मेरी बात लोगों तक पहुँचाने के लिए मेरी मदद कर रहे हैं। मैं हमेशा से सुनती आ रही थी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस राम विरोधी है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हिंदू विरोधी है, सनातन विरोधी है, लेकिन मैं कभी इस बात पे विश्वास नहीं करती थी। लगातार बाईस साल मैं इस पार्टी में रही और हमेशा से पार्टी के बाहर भी अंदर भी हमेशा से ये सुनने को मिलता था, पर मैं कभी विश्वास नहीं करती थी। और हम कांग्रेस के सबसे बड़े नेता, आज तक के सबसे बड़े नेता महात्मा गांधी जी की तो हर सभा की शुरुआत ही रघुपति राघव राजा राम से होती थी, तो हम कभी सोच ही नहीं सकते थे और मैं मानती ही नहीं थी जब भी कोई चीज सामने आती थी। लेकिन मेरी आंखों से पर्दा उस दिन हटा, सच्चाई मेरी आंखों के सामने उस दिन आई जब मैं स्वयं रामलला के दर्शन करने गई। कुछ समय पहले मेरी नानी की मृत्यु हो गई और वो बहुत बड़ी राम भक्त थी। जब रामलला को टेंट में रखने का काम कांग्रेस ने किया था, उस समय वो दर्शन करके आई थी और उनकी आखिरी इच्छा थी कि वो राम जी के दर्शन करके आए। इसीलिए मेरी माँ ने बार बार कहा कि वो राम जी के दर्शन करके आना चाहती हैं, तो मैं उनको वहां लेकर गई, अयोध्या लेकर गई। अयोध्या में जाके हमने रामलला के दर्शन करे और बहुत जब वहां से मैं वापस आई तो तन मन और हर तरीके से मैं राममय हो चुकी थी और इतना ज्यादा एक अलग ऊर्जा मेरे अंदर आई। और मैं वापस आके सबसे पहला काम जो मेरे दिल से अंदर से आया, मैंने अपने घर के बाहर आके जय श्री राम का एक ध्वज लगा दिया। बस वो ध्वज लगाने की देरी थी कि आग लग गई और उसी समय से हमारी पार्टी, मतलब जिस पार्टी में मैं पहले थी, कांग्रेस पार्टी ने मेरे से नफरत करनी शुरू कर दी। और वो तुरंत जब मैंने फोटो डाली, वीडियो डाले, तो मेरे को लगातार डांट सुननी पड़ी और लगातार बोला गया कि इसको आपने क्यों किया, क्यों तुम राम मंदिर होके आई जब चुनाव सर पे है, क्यों हर बार ये डाली। और मुझे लगातार कहा जाता था कि तुम बहुत हिंदू धर्म के लिए बोलती हो और कई बार मुझे रोक दिया जाता था डिबेट्स पे कि नहीं तुम बहुत ज्यादा हिंदू धर्म के लिए बोलती हो, क्या अपने धर्म का स्टैंड लेना गलत है? मैं तब समझ नहीं पाती थी। लेकिन जब मुझे डिबेट्स पे जाने से रोका गया, कम कर दी गई और टास्क जो दिए जाते थे वो कम कर दिए गए और लगातार हर मोड़ पे अपमानित करना शुरू कर दिया गया, तब मुझे समझ आने लगा कि क्या शायद कुछ गड़बड़ है। लेकिन मैं तब भी नहीं समझ पाई थी कि एक षड्यंत्र मेरे खिलाफ रचा जा रहा था, मेरे कैरेक्टर को लेकर और और भी चीजों के लिए एक षड्यंत्र रच के मुझे ऐसे अपमानित किया जाएगा। मैं chhattisgarh के चुनाव की मीडिया की प्रभारी बनी और ये मेरा तीसरा बार था। दो विधानसभा चुनाव भी मैं बतौर मीडिया प्रभारी वहां काम कर चुकी हूँ और इस बार लोकसभा चुनाव पे मेरी जिम्मेदारी थी। तो ये दर्शन के बाद कुछ समय बाद जब मैं chhattisgarh गई तो लगातार मुझे अपमानित किया जा रहा था। और यहीं से बात शुरू नहीं होती। जब rahul gandhi जी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा चल रही थी तो वहां के जो मीडिया चेयरमैन थे chhattisgarh के, सुशील आनंद शुक्ला, उनका मैं नाम सुशील तो अब कहना शोभा नहीं देता, दुशील ही कहेंगे उन्हें। तब भी उन्होंने रा, rahul gandhi जी की यात्रा के दौरान मुझे शराब ऑफर करी। उनके साथ एक और उनके साथी थे धनंजय ठाकुर, और यहाँ से congress के आ, दो लड़कियां जो काम करती थी मीडिया डिपार्टमेंट में वो मेरे साथ थी, और उनके सामने ही हुआ कि लगातार मुझे रात को कमरे में, जब हम कोरबा में थे, जब हम आ, आ, वहां पे यात्रा में वेट कर रहे थे रात को, तो मुझे लगातार फोन करके सामने भी आके कि आपको कौन सी शराब चाहिए, हम आपके कमरे में शराब पहुंचाने का काम करेंगे। और शराब पी के पांच से छह के प्रवक्ताओं के साथ मीडिया चेयरमैन आके मेरे कमरे पे भी खटखटाते थे। ये बात मैंने सचिन पायलट जी को भी तब कही थी, वहां के प्रदेश अध्यक्ष को भी, दीपक बैज जी को भी कही थी, और दिल्ली में भी जयराम रमेश जी से लेकर पवन खेड़ा जी सब तक मैंने ये बात बताई थी कि इस तरीके से भारत जोड़ो यात्रा के समय मेरे साथ किया गया। लेकिन तब भी कुछ नहीं हुआ। मैंने तब भी ध्यान नहीं गया कि ये सब इसीलिए मुझे इग्नोर किया जा रहा है, ये मेरी बात को नहीं सुना जा रहा है, क्योंकि मैं पार्टी की जो आ, विचारधारा है, जो हिंदू विरोधी विचारधारा है, राम विरोधी विचारधारा है, उसके साथ मैच नहीं कर पा रही हूं, तो इसलिए इस तरीके से मेरे साथ बदसलूकी करी जाएगी और कोई भी नेता कुछ नहीं बोलेगा। और हद तब पार हो गई जब तीस तारीख को chhattisgarh congress के मुख्यालय में रायपुर में किसी भी नेता के लिए, किसी भी पॉलिटिशियन के लिए जो हमारी पार्टी का मुख्यालय होता है वो मंदिर के समान होता है, और हम सबसे सेफ अगर कहीं होते हैं तो वो उस मुख्यालय में होते हैं। लेकिन तीस तारीख की शाम के छह बजे के आसपास की ये घटना है, जब मैं आ, सुशील आनंद शुक्ला जी से बात करने गई तो उन्होंने मुझसे बदतमीजी करनी शुरू करी, मुझे गंदी गंदी गालियां देनी शुरू करी, और ऐसी ऐसी गालियां जिनका मैं मैंने सोचा भी नहीं था कि ऐसे कोई शब्द भी हो सकते हैं दुनिया में। और लगातार गंदी गंदी चीजें बोलने लग गए और चिल्लाने लग गए। तब मैं चिल्लाई, बहुत चिल्लाई, वहां पे बाहर लोग बैठे हुए थे, और मैंने चिल्ला के ये भी कहा कि जाके नीचे से प्रदेश के महामंत्री को बुला के लाइए और लोगों को बुला के लाइए, लेकिन कोई नहीं हिला। फिर वो जब मैंने अपना फोन बाहर निकाला कि मैं आपको रिकॉर्ड कर रही हूं, ऐसे हाथ में फोन पकड़ा, तो सुशील आनंद शुक्ला ने इशारा किया और उस कमरे में दो और लोग थे, दो और प्रवक्ता थे, जिन्होंने उनके ऐसा इशारा करने पे दरवाजा अंदर से बंद कर लिया, कुंडी बंद कर ली गई। करीबन एक मिनट तक कमरा अंदर से बंद रहा और मुझे गंदी गंदी गालियां दी गई। तीनों उठ के मेरी तरफ आए। मैं अभी भी जब उस घटना के बारे में सोचती हूं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
मैं चीखती रही, चिल्लाती रही, बाहर भी लोग थे, लेकिन किसी ने दरवाजा खोलने की कोशिश नहीं करी और जो बाकी के दो आदमी थे उन्होंने दरवाजे के आगे आके खड़े हो गए और मुझे दरवाजा नहीं खोलने दिया। मैं बहुत जोर जोर से चिल्ला रही थी, मेरे हाथ में फोन था, मैं बार बार कहती रही कि मुझे बाहर जाने दीजिए, लेकिन लगातार मुझसे बदसलूकी करी जा रही थी। बहुत मुश्किल से मैं वहां पे धक्का देके, और उस समय सिर्फ एक ही चीज मेरे ध्यान में आई, मैंने आंख बंद करके चिल्लाते समय सिर्फ कृष्ण जी का ध्यान किया कि वो मुझे यहाँ से बचा के लेकर जाए, क्योंकि जहाँ पे हम सबने अपने आप को एक महिला सबसे सुरक्षित महसूस करती है कि वो हमारा मंदिर है, वहां पे मुझे अंदर तीन आदमियों ने बंद कर लिया। बहुत मुश्किल से धक्का देके मैं वो दरवाजा खोल के चिल्लाती हुई चीखती हुई congress ऑफिस में सीढ़ियों से जो लोग वहां पे गए उन्होंने देखा कि वो फर्स्ट फ्लोर पर ऑफिस है। मैं नीचे भागती हुई गई, चिल्लाती हुई सीधा प्रदेश के महामंत्री, जनरल सेक्रेटरी और प्रभारी ऑर्गेनाइजेशन के कमरे में गई, चीखती चिल्लाती बिलबिलाती, और मैं सिर्फ इतना कहती रही, दिखा बताती रही कि मेरे साथ क्या हुआ है। लेकिन जो प्रदेश के महामंत्री भी थे वो जूते उतार के बैठे रहे, कोई नहीं खड़ा हुआ, किसी ने उस आदमी को नहीं बुलाया, किसी ने नहीं पूछा क्या हुआ, और एक तमाशा वहां बनता रहा। मैंने मेरी घड़ी एक सौ चौवन पे मेरा बी पी एम चला गया और घड़ी ऐसे फट फट कर रही थी, लग रहा था कि घड़ी ही फट जाएगी। मेरे हाथ पैर ठंडे पड़ गए, मेरी मैं वो सोचती भी हूं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं जो मेरे साथ उस पल हुआ। मैंने उसके बाद पानी पी के थोड़ा शांत होके सचिन पायलट जी को सबसे पहला कॉल किया, पर हमेशा की तरह सचिन पायलट जी के पास समय नहीं होता। अगर आपको वहां पे किसी से बात करनी है, प्रभारी जी हैं वो, लेकिन वो बात नहीं करते, सिर्फ उनके पी ए बात करते हैं। पार्टी में प्रभारी का काम भी उनके पी ए करते हैं। उनके पी ए ने फोन उठाया और उन्होंने कहा कि हम गाड़ी में हैं, हम सरगुजा जा रहे हैं, और मेरी उनसे एक मिनट बात हुई और मैंने उनको पूरा के पूरा घटनाक्रम से अवगत कराया और उन्होंने कहा कि एक मिनट रुकिए। उन्होंने वहां पे बात करी और मुझे कहा आप चुप रहिएगा, चुनाव का समय है, बिल्कुल चुप रहिएगा, कुछ मत करना, और उन्होंने फोन रख दिया। मैंने फिर फोन लगाया कि मेरी सर से बात करा दीजिए, लेकिन कहा अभी व्यस्त है, हम गाड़ी में सरगुजा जा रहे हैं। गाड़ी में पीछे सीट पे बैठा हुआ आदमी, अगर एक महिला अपनी खुद की पार्टी की ए आई सी सी ऑफिस बेरर के साथ इतनी बड़ी घटना हो रही है और वो बात नहीं कर पाए। दूसरा कॉल मैंने bhupesh baghel जी को किया, उन्होंने फोन कॉल नहीं उठाया। तीसरा कॉल मैंने पवन खेड़ा जी को किया, वो शायद किसी सभा में थे, उन्होंने भी फोन नहीं उठाया। चौथा कॉल मैंने जयराम रमेश जी को किया, उन्होंने भी फोन नहीं उठाया। उसका अगला कॉल मैंने पूर्व मुख्यमंत्री bhupesh baghel जी के रहे सलाहकार विनोद वर्मा जी को किया।
उनसे मेरी बात हुई। एक जो वीडियो मेरा रोता हुआ किसी ने बना के डाल दिया था, मैं बहुत शुक्रगुजार हूं जिस भी इंसान ने वो वीडियो बना के डाला। लोगों को मेरी हालत और दुर्दशा तो पता चली कि मेरी क्या हालत हो रही थी, वरना कभी मेरी बात बाहर नहीं आ पाती। तो मैं उनसे बात कर रही थी और मैं उनको ये बता रही थी कि क्या बीता, और उधर से भी मुझे सामने ये बोला गया कि तुम कोऑर्डिनेट करके नहीं चलती। क्या अगर मैं कोऑर्डिनेट करके नहीं चलती तो इसकी सजा ये होगी कि तीन आदमी बदसलूकी करके मुझे अंदर कमरे में बंद कर लेंगे, वो भी हमारे मंदिर के अंदर। तब भी मैं रोती रही, चिल्लाती रही, मैं ये कहती रही कि सर कुछ कीजिए, मैं सुरक्षित महसूस नहीं कर रही, कोई एक्शन लीजिए, लेकिन किसी ने नहीं सुनी। उसके बाद मेरी पवन खेड़ा जी से बात हुई, उनको मैंने पूरा वाक्य बताया, तब भी मुझे डांट पड़ी कि नहीं, तुम जो कर रही हो गलत है, अपनी आवाज उठा रही हो वो गलत है। उसके बाद bhupesh baghel जी ने मुझे कॉल बैक किया, मेरी उनसे साढ़े तीन मिनट बात हुई। मैंने उनको पूरा घटनाक्रम बताया और ये कहा कि आप मेरे परिवार को जानते हैं, आप मेरे चुनाव प्रचार में आए हैं, मैं आप, आप हमें हर साल बेटी बना के तीजा पोरा के लिए chhattisgarh बुलाते हैं, मैं chhattisgarh की बेटी हूं और आप ही के आदमी, आप ही के बनाए हुए सुशील आनंद शुक्ला जो आपके साथ काम करते हैं, उन्होंने ऐसे बदतमीजी करी। पूरी बात सुन के सामने से जब मैंने उन्हें कहा कि मुझे इतनी पीड़ा हो रही है, इतना घबरा गई हूं, मैं अस्पताल से वापस आ रही थी उस समय, तो मैं सोच रही हूं कि मैं राजनीति ही छोड़ दूं। तो bhupesh baghel जी ने सामने से मुझे कहा नहीं, तुम chhattisgarh छोड़ दो। जब ये सामने से कहा गया कि chhattisgarh छोड़ दो, तब मुझे चीजें सामने से समझ आनी शुरू हुई कि किस तरीके से एक षड्यंत्र के तहत ये सब मेरे साथ किया गया। उसके बाद छह दिन मैंने इंतजार किया। छह दिन में लगातार rahul gandhi जी, प्रियंका गांधी जी, जयराम रमेश जी, rahul gandhi जी और प्रियंका गांधी जी के जो पी ए पार्टी चलाते हैं, अलंकार सवाई जी, कौशल विद्यार्थी जी, संदीप सिंह जी, सबको लगातार कॉल करती रही, मैसेज किए, चिट्ठियां लिखी, खड़गे जी के ऑफिस में भेजा, पर कहीं से कोई जवाब नहीं आया, कहीं से कोई मदद नहीं आई। जयराम रमेश जी को भी मैंने रात को डेढ़ बजे पूरी चीज लिख के भेजी, उन्होंने सुबह सात बजे वो मैसेज पढ़ लिया, लेकिन उन्होंने एक फोन कॉल नहीं किया, एक बार मुझसे बात नहीं करी। और मैं अपनी मर्जी से तो chhattisgarh गई नहीं थी, मुझे पार्टी ने वहां पे बकायदा तीसरी बार भेजा था, तो मैं पार्टी की जिम्मेदारी थी, एक ए आई सी सी की ऑफिस बेरर हूं और मुझे वहां भेजा गया था, लेकिन किसी ने कोई रिएक्शन नहीं दिया। दोपहर जब मैंने ट्वीट करना शुरू किया और न्याय की गुहार मांगी, तब एक फोन कॉल जयराम रमेश जी का आया। मैं उस वक्त डॉक्टर पे थी, मैं नहीं उठा पाई और तुरंत पंद्रह मिनट बाद मैंने कॉल बैक किया, तो उसके बाद फिर उन्होंने नहीं उठाया। जैसा होता है कि बस हाँ फोन कर दिया, नहीं उठाया तो हमने एक रजिस्टर कर दिया कि कॉल है, लेकिन किसी ने नहीं सुनी। मैं लगातार शिकायत करती रही। मैंने आ, अलंकार जी को जब उनका एक रिप्लाई आया, उन्होंने कहा कि आपने जयराम जी से ये बात कही है, मैंने कहा बिल्कुल कही है, पूरी घटनाक्रम फिर बताई कि किस तरीके से मेरे बारे में गलत बातें मीडिया में कही जा रही हैं, तब भी कुछ नहीं हुआ। मैं हमेशा सोचती थी जब ये घटना प्रियंका चतुर्वेदी जी के साथ घटी थी ऐसी ही तरीके से, तो शायद पार्टी ने साथ दिया होगा, वो ऐसी ही चली गई। और मैंने बहुत प्रखरता से ये बातें रखी थी और बहुत सामने आके कि नहीं, पार्टी ने उन्हें बहुत कुछ दिया, फिर भी वो चली गई। उसके बाद यही चीज हमने अर्चना गौतम, जो एक दलित लड़की है और सिर्फ प्रियंका गांधी जी का नाम ले लेके, चाहे वो जब बिग बॉस में थी या चुनाव लड़ रही थी, सिर्फ प्रियंका गांधी जी का राग बलापती थी, लेकिन उसके साथ भी ऐसा ही हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राष्ट्रीय मुख्यालय ए आई सी सी चौबीस अकबर रोड में गुंडों को भेजकर उसको पीटा गया था और तब भी उसने कहा था कि ऊपर के इशारे से मेरे साथ ऐसा हुआ था, लेकिन मैंने तब भी यकीन नहीं किया था, मैं तब भी नहीं मानती थी कि मेरी पार्टी ऐसा कर सकती है। फिर जब अंकिता दत्ता ने कंप्लेंट करी बीवी श्रीनिवास के खिलाफ, तो कंप्लेंट करने का नतीजा ये हुआ कि उसको पार्टी से निकाल दिया गया। लेकिन बीवी श्रीनिवास, जिस दिन मेरे साथ ये घटना हुई और जब अगले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, बीवी श्रीनिवास बैठ के सरगुजा में प्रेस कॉन्फ्रेंस सचिन पायलट के साथ कर रहे थे और वही आदमी जिसने मुझे कमरे में बंद किया था वो पवन खेड़ा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस बैठ के रायपुर में कर रहे थे। ये तरीका था हमारी पार्टी का हर चीज को हैंडल करने का। उसके बाद गुरदीप सप्पल जी आए, फिर वो आदमी जिसने मुझे कमरे में बंद किया था वो प्रेस कॉन्फ्रेंस साथ कर रहा था। लगातार और लगातार मैं कंप्लेंट करती रही, फिर भी गुहार करती रही। पांच दिन छह दिन मैंने मीडिया से बिल्कुल बात नहीं करी। मैंने अपना धर्म निभाया कि अगर इंक्वायरी करी जाए, कुछ बात करी जाए, तो मैं तब तक मीडिया से बात नहीं करूंगी। मैंने बात को घर में रखने की कोशिश करी। घटना के दो दिन बाद प्रियंका गांधी जी chhattisgarh आई, क्योंकि मैं लगातार उनके ऑफिस से मैसेज कर रही थी, समय मांग रही थी, अपनी बात रख रही थी और मुझे जवाब नहीं मिल रहा था। मैंने तब भी ट्विटर के माध्यम से गुहार लगाई और कहा, दीदी आप मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम के ननिहाल में आ रही हैं, मेरे साथ न्याय कर रही है, लड़की हूं, लड़ रही हूं, लेकिन नहीं, नारी न्याय कागज में, मैनिफेस्टो में है पर धरातल में नहीं है। लड़की हूं, लड़ सकती हूं, बातें हैं, पर अपनी ही घर की लड़कियों को पिटवाने का काम किया जाता है, अपनी ही घर की लड़कियों को बंद करने का काम किया जाता है कमरे में। वो क्या मंशा थी मैं आज तक नहीं समझ पाई हूं कि मुझे क्यों तीन आदमियों ने कमरे में बंद कर दिया। क्या राम भक्त होने की इतनी बड़ा बड़ी सजा दी जाएगी मुझे, कि राम लल्ला के दर्शन करने की इतनी बड़ी सजा दी जाएगी मुझे कि जब मैं न्याय मांगूंगी मेरे साथ न्याय नहीं होगा और इस षड्यंत्र के तहत मुझे इस तरीके से पार्टी से निकालने की कोशिश करी जाएगी। क्योंकि लगातार देखते आए हैं, जब जब महिला के साथ अन्याय होता है दोनों समय, अगर आप राम मंदिर जाएंगे, आप रामलला का नाम लेंगे, आप पार्टी में हिंदू सामने आएंगे कि आप हिंदू हैं, आप मंदिर जाएंगे तो आपको पार्टी से निकाल दिया जाएगा या टॉर्चर किया जाएगा, आप खुद पार्टी छोड़ दें। या महिला के साथ जब उत्पीड़न होगा, महिला के साथ ऐसी घटनाएं होंगी, ऐसा दुर्व्यवहार होगा, ऐसा दुष्कर्म होगा, तो या तो उसको मजबूर कर दिया जाएगा कि वो पार्टी छोड़ दे या पार्टी से निकाल दिया जाएगा।
लेकिन मेरी जंग जारी रहेगी। लड़की हूं, लड़ रही हूं, ये सिर्फ एक नारा मेरे लिए नहीं है। मैं न्याय के लिए हमेशा से बाईस साल बाईस साल एक इंसान, सत्रह साल की उम्र से मैं इस पार्टी से, इस विचारधारा से जुड़ी हूं और ये सोचते हुए कि ये संविधान के रक्षक है। लगातार हमें ये बोला जाता था, हमारे स्ट्रैटेजी ग्रुप में हमें सिखाया जाता था, जो हमारे प्रवक्ताओं का स्ट्रैटेजी ग्रुप है, पिछले डेढ़ महीने से एक ही बात कही जा रही थी कि हर चीज को आप घेर के संविधान पे लेकर आओ। फिर जब कर्नाटक वाला इशू आया सामने तो बोला गया कि पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी को कर्नाटक पे छेड़ो। आप कर्नाटक की बात कर रहे हैं, आप मणिपुर की बात कर रहे हैं, आप पहलवानों की बात कर रहे हैं, लेकिन आपके घर में जो लड़कियों के साथ हो रहा है उस पे एक एक महिला नेत्री ने चुप्पी साध ली। ना महिला कांग्रेस की अध्यक्षा हो, चाहे सुप्रिया श्रीनेट हो, और यही नहीं, नेटा डिसूजा जी जो पूर्व महिला कांग्रेस अध्यक्ष रह चुकी है, उन्होंने मुझे फोन करके चिल्लाई कि तुम ऐसा कैसे कर रही हो, जब उनको ये पूरी घटना का पता चला। और इतना चिल्लाई और बोला कि घर में शादी होती है, ऐसी कोई घटना हो जाती है तो उसके बाद घर में चुप रहने को कहा जाता है। लगातार शीर्ष नेता और जयराम रमेश जी ने मुझे कॉल करके कहा कि ये क्या तरीका हो रहा है, चिल्लाए मुझ पे कि तुमने शिकायत कैसे कर दी, चुनाव है, चुप रहो, तुम आवाज नहीं उठा सकती, कोई कार्रवाई नहीं होगी। छह दिन इंतजार रहा, लेकिन आज तक उस आदमी को एक शो कॉज नोटिस तक नहीं भेजा गया। लेकिन लगातार radhika khera को चुप रहने को कहा गया, लगातार बोला गया कि तुम ऐसे कैसे कर सकती हो, तुम कोई एक्शन क्यों ले सकती हो। और एक नौटंकी करी गई कि हम एक छह दिन बाद कि हम एक रिपोर्ट मांग लेते हैं, वो भी तब जब मैंने आखिरकार कह दिया कि मैं पुलिस में कंप्लेंट लिखवाने जा रही हूं। लेकिन मेरी तबीयत इतनी खराब थी, मैं वहां से ट्रैवल नहीं कर सकती थी। मैंने अपनी माताजी को वहां बुलाया। मैं फिर भी आखिरी उम्मीद करते हुए न्याय की मैं प्रदेश अध्यक्ष के पास गई और उन्होंने मेरा बयान, मैंने जब कहा कि सर ये मेरा बयान है, आप इस पे रिसीविंग करके साइन करके दे दीजिए और ये है जो मुझे कहना है, उन्होंने वो लेने से मना कर दिया और कहा मैं सिर्फ जो आप बोलोगी मैं लिखूंगा और मैं सिर्फ सुनूंगा, इसको लिखित में नहीं लिया जाएगा। जब मैंने उनको याद दिलाया कि आपको मैंने शिकायत लगाई थी कि मुझे शराब ऑफर करी गई है, तो दीपक बैज ने सामने से बोला आप शराब पीती है ना, कितना पीती है, थोड़ा पीती है, ज्यादा पीती है, कभी कभी तो पीती होंगी। ये तरीका था इंक्वायरी करने का congress पार्टी का, और ये किसके इशारे पे हो रहा था? bhupesh baghel के इशारे पे हो रहा था। और bhupesh baghel किसके इशारे पे काम करते हैं? प्रियंका गांधी जी के इशारे पे काम करते हैं, सचिन पायलट जी के इशारे पे काम करते हैं। इतनी बड़ी घटना हो गई, लेकिन प्रियंका गांधी जी ने एक बार भी चुप्पी नहीं तोड़ी, chhattisgarh आके एक बार नहीं बोली, एक फोन करके नहीं कहा कि क्या हुआ, तुम मेरी राष्ट्रीय प्रवक्ता हो, तुम मेरी नेशनल मीडिया कोऑर्डिनेटर हो, अकेली लड़की हूं, आप सब जानते हैं नेशनल मीडिया कोऑर्डिनेटर सात साल से हूं मैं, अकेली लड़की हूं उस डिपार्टमेंट में।
लोगों के बीच में। लड़ आदमी आए गए, पर मैं एक अकेली लड़की हूं उस डिपार्टमेंट में, और उसी को आपके पास समय नहीं था। क्यों? ऐसा क्या है bhupesh baghel जी जो प्रियंका गांधी जी को पहुंचे पहुंचाते आए हैं कि प्रियंका गांधी जी उनका संरक्षण कर रही थी और वही आगे जाके सुशील आनंद शुक्ला को पहुंचा रही थी? ऐसा क्या है जो पूरी पार्टी bhupesh baghel के कहने पे, सचिन पायलट के कहने पे काम कर रही थी? ऐसा क्या है rahul gandhi जी के पास छुपाने को कि इतना दबाव उनका, bhupesh baghel ने इतना दबाव बना दिया कि प्रियंका गांधी जी और rahul gandhi जी चुप्पी साध लिए। मुझे फॉलो करते हैं ट्विटर पे, तो ऐसा तो हो नहीं सकता दो सौ लोगों को, पार्टी के महज दो सौ लोगों को, जिसमें से दो सौ में से तो कुछ पत्रकार भी हैं, तो आप लेकर चलिए महज सौ डेढ़ सौ लोगों को पार्टी के वो फॉलो करते हैं, तो ये भी नहीं कह सकते कि मैं पार्टी में कोई अस्तित्व नहीं रखती। जब rahul gandhi जी, प्रियंका गांधी जी स्वयं मुझे फॉलो करते हैं तो उनसे कोई बात छिपी नहीं थी, और लगातार मेरे पास मैसेज है, हर चीज है प्रूफ करने के लिए, लेकिन एक बार भी किसी ने मुंह नहीं खोला। ऐसा क्या है? क्या मेरा राम मंदिर जाना इतना ज्यादा चुभ गया पार्टी को कि ऐसे षड्यंत्र रच के मेरे साथ ऐसा किया गया? मैं लगातार कौशल्या माता का नाम लेती थी chhattisgarh में, लगातार राम जी का नाम लेती थी, तब भी मुझे कहा जाता था कि तुम राम जी का नाम मत लो, कौशल्या माता का नाम मत लो। chhattisgarh चुनाव में भी मुझे टोका जाता था। क्यों chhattisgarh की संस्कृति, जब कौशल्या माता का मायका, राम जी का ननिहाल है, तो क्यों congress पार्टी मुझे बार बार उनका नाम लेने से रोकती थी? लगातार मुझ पे आरोप लगाए जाते थे कि तुम बहुत ज्यादा हिंदू धर्म की बात करती हो। इतना, लेकिन मेरे से इतनी घृणा हो जाएगी क्योंकि और किसी मुद्दे पे मुझे हटा नहीं सकते थे, कोई एक्शन नहीं ले सकते थे, तो इतनी घृणा हो जाएगी कि एक पूरा षड्यंत्र रचा जाएगा और मुझे एक कमरे के अंदर बंद कर दिया जाएगा और उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं। और अब तो जी सुनने में आया है पांच छह लोग भी सामने आ गए हैं, और उसमें से तो एक आ, बहुत दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, दो मुसलमान भी सामने आ गए हैं कि वो उस कमरे के अंदर थे। क्योंकि मैं हिंदू आ, लड़की हूं और मैंने ये बोल दिया कि मैं राम मंदिर की बात बता दी कि इसलिए मुझसे दुश्मनी हो रही है और ये कर रहे हैं क्योंकि मैंने उनका असली चेहरा सामने ला दिया, तो वो दो मुसलमानों को लेकर आए हैं जो वहां पे नहीं थे, और अब वो बयान दे रहे हैं कि वो उस कमरे में थे। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ chhattisgarh की पुलिस से भी कि इसका संज्ञान ले कि वो आदमी कहां से आए और क्यों आए, और अगर उनके हिसाब से वो पांच आदमी थे तो ये भी सवाल बनता है कि पांच आदमियों ने एक लड़की को अकेले congress के मुख्यालय में कमरे के अंदर अंदर कुंडी लगा के बंद क्यों किया। इस बात का सवाल का जवाब मैं आज प्रियंका गांधी जी से पूछती हूँ, rahul gandhi जी से पूछती हूँ, मल्लिकार्जुन खड़गे जी से पूछती हूँ, जयराम रमेश जी से पूछती हूँ, जिनकी जिम्मेदारी पर मेरे घर वालों ने उनके विश्वास करके मुझे congress में वहां पे भेजा था chhattisgarh में काम करने को, और मैं महीनों वहां पे रह के काम कर रही थी। लेकिन मुझे प्रभु श्री राम पे पूरा यकीन है कि जितना भी ये प्रभु श्री राम का विरोध कर ले, लेकिन प्रभु श्री राम मुझे आखिरकार न्याय दिला के रहे। आपके कोई सवाल हो तो।
और दो चीजें, राधिका जी, आपने किसको फोन किया था जब सारे लोग, किसने bhupesh baghel को ओ एस डी को पहली बार क्या किसका नहीं, उसके बाद जिसने उठाया था आपका फोन?
bhupesh baghel जी को डायरेक्ट किया था, सचिन पायलट जी को उन्होंने वापस कॉल बैक किया था मुझे, आ, सचिन पायलट के ओ एस डी ने।
सचिन।
मैंने सचिन पायलट को कॉल किया था, उनके ओ एस डी ने फोन उठाया
नो नो मैं जब आप जयराम रमेश को की, पवन खेड़ा को की, उसके बाद आपने कहा कि bhupesh baghel को, जिन्होंने कहा कि तुम कोऑर्डिनेट करना सीखो, ये
जी। वो, वो, वो सलाहकार होते थे विनोद वर्मा जी।
विनोद जी को। एक आपने एक लाइन बोली कि क्या पहुंचाते हैं bhupesh baghel प्रियंका गांधी, ये, ये क्या पहुंचाने से मतलब?
देखिए, ये सब जानते हैं कि दुशील जो है वो कक्का का आदमी है और लगातार bhupesh baghel जी प्रेशर बनाए हुए हैं कि उस पर कोई कार्रवाई ना हो, वरना लगातार जिसके ऊपर कंप्लेंट हो रही है, और ये भी नहीं, यहाँ लगातार जो कंप्लेंट होती आ रही है उसको बचाया जा रहा है, उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई जा रही क्योंकि bhupesh baghel जी और सचिन पायलट जी कार्रवाई होने नहीं दे रहे। और ये किसी से छुपा नहीं है कि सचिन पायलट जी और bhupesh baghel जी किसके टीम में है। प्रियंका गांधी जी तो जी सरगुजा वहां गई भी नहीं कैंपेन करने, जब सरगुजा की हमारी एक ही लड़की कैंडिडेट, छोटी सी लड़की चुनाव लड़ रही थी chhattisgarh से, जब उन्होंने शशि सिंह ने बोला कि मैं प्रियंका गांधी जी की सभा चाहती हूँ क्योंकि bhupesh baghel जी से उनका क्या सांठ गांठ है, उस चक्कर में वो उस लड़की को कैंप के लिए कैंपेन करने भी नहीं गए। ये सबको पता है और ये सब जानते हैं कि किस तरीके से प्रियंका गांधी जी bhupesh baghel जी के आगे आके खड़ी होती हैं जब भी उनपे कोई आ, समस्या आई है कि उनको मुख्यमंत्री से हटाया जाएगा। लेकिन यही तो सवाल है ना, जब उनको मुख्यमंत्री पद से हटाया जाता है तो प्रियंका गांधी जी आगे आके खड़ी हो जाती है, लेकिन लड़की हूं लड़ सकती हूं, वो लड़की उनकी पार्टी की जो ए आई सी सी ऑफिस बेरर है, जब उसे कमरे में बंद कर दिया जाता है तो bhupesh baghel के आगे आके प्रियंका गांधी जी खड़ी नहीं होती, bhupesh baghel के आगे आके खड़े होकर rahul gandhi जी खड़े नहीं होते, क्योंकि मैं राम जी के ननिहाल होके आई हूं, मैं राम जी के अयोध्या धाम होके आई हूं, तो सबसे ज्यादा उनको मुझसे घृणा हो गई।
मैम, आपने अभी कहा कि जो वो रूम में दो आदमी थे वो मुस्लिम थे, आपको ये कैसे पता लगा कि वो दो मुस्लिम थे?
नहीं नहीं नहीं, अभी नहीं, मैंने कहा कि वो बाद में लेकर आए हैं दो और लोगों को, वहां पे सिर्फ तीन लोग थे।
इतना नहीं
अब जो नई चीज आई है जो मुझे मीडिया के माध्यम से पता चली है, वो दो उसमें जो लोग वो लेकर आए हैं उनके नाम है, पता है, वो पा, congress पार्टी के प्रवक्ता हैं।
तो आपने
उनका जो क्लेम कर रहे हैं कि वो कमरे के अंदर थे, जबकि नहीं थे। उस कमरे में सिर्फ तीन लोग थे, मैं, सुशील आनंद शुक्ला, नितिन बंसाली और सुरेंद्र वर्मा, सिर्फ तीन लोग। ये दो आदमी जो नए आए हैं जो कह रहे हैं कि हम पांच लोग थे, और ये भी कह रहे हैं कि उन्होंने कमरा अंदर से बंद किया, तो सोचने की बात है जो ये दो नए आदमी अंदर आते हैं, पांच लोग एक लड़की को कमरे के अंदर बंद कर रहे हैं और प्रियंका गांधी जी आज भी चुप है, खड़गे जी आज भी चुप है। मैंने अपना मैं अपना पहले जब इस्तीफा भेजा, किसी ने मुझसे संपर्क नहीं किया, किसी ने एक बार फोन उठा के नहीं पूछा कि ये क्यों कर रही हो। और जब मैं कंप्लेन भी कर रही थी, सिर्फ मुझे फोन करके धमकाया जाता था कि चुप रहो, चुप रहो, चुप रहो। कोई भी कार्रवाई, एक शो कॉज नोटिस तक नहीं भेजा गया, जो एक बहुत बेसिक चीज होती है जब कोई घटना किसी भी दफ्तर में घटती है कि सबसे पहला काम एक शो कॉज नोटिस करने का होता है।
तो मैम अभी आपने ऐसे ये बताया कि आपकी फॉर्मर जो फीमेल कोलीग्स हैं उनके साथ भी ऐसे घटना होती गई है, तो आप क्या ये कहना चाह रहे हैं?
नहीं, मैंने कहा था वो सामने थी जब ये हुई। जी जी
हाँ नहीं, आप क्या ये कहना चाह रहे हैं कि congress पार्टी एक महिला विरोधी पार्टी बन गई है अभी?
बिल्कुल। देखिए, ए आई सी सी के मुख्यालय में एक दलित लड़की को कांग्रेस के कार्यकर्ता, कांग्रेस के ऑफिस बेयरर्स प्रियंका गांधी के इशारे पे आके पीट के जाते हैं, ये किसी से नहीं छुपा। चौबीस अकबर रोड में की ये घटना है। उसी लड़की के साथ chhattisgarh में ही देखिए, अर्चना गौतम जी के साथ chhattisgarh में भी ये हुआ था, जब कांग्रेस का अधिवेशन था तब भी उसके साथ बदसलूकी और उसके साथ गाली गलौच हुआ था। मेरे साथ भी chhattisgarh में हुआ, वो तो गनीमत है मैं तब से आके कांग्रेस के मुख्यालय में नहीं गई, वरना शायद मुझे भी पीट पाट देते। जो लोग कमरे में बंद कर सकते हैं एक लड़की को, वो किस हद तक जा सकते हैं, वो मैं आपके सूच पे छोड़ देती हूँ।
राधिका जी, आप जो बातें कर रही हैं,
राधिका जी, इसके बाद क्या आप कौन सा कदम उठाने जा रही हैं? कोई एफ I R कराएंगी या इस तरह?
देखिए, मैं सारे लीगल ऑप्शंस की तरफ ध्यान दे रही हूं, मैं अपने वकीलों से भी बात कर रही हूं और लगातार देखिए ना, इतनी बड़ी चीज हो गई, कांग्रेस का एक नेता मुझसे chhattisgarh में मिलने नहीं आया, वहां की महिला कांग्रेस की अध्यक्ष नहीं आई, वहां के कोई नहीं आया कि मुझसे बैठ के बात कर ले कि बेटा तुम अकेली हो अपना घर बार छोड़ के यहाँ पे एक महीने से, कोई तकलीफ हो। लेकिन लगातार वहां की सरकार मुझे ये बोलती रही, मीडिया के माध्यम से मैं देखती रही कि आपको जहां पे भी आप कंफर्टेबल हो, कहीं पे भी आप जाके इस पे एफ I R करवा सकते हैं। और मेरी पार्टी बाईस साल जिसको मैंने अपने जीवन के दे दिए, सत्रह साल की उम्र से, और पीढ़ी पीढ़ियों से मेरे डी एन ए में कांग्रेस है, तो सोचिए जिसके डी एन ए में कांग्रेस है, जिसके घर में दो ताम्रपत्र हैं, जिसके पूर्वजों जेल रहकर आए हैं देश की आजादी के लिए, वो लड़की को आज इस तरीके से इस तरीके से जलील करके, क्योंकि वो राम जी की भक्त है, क्योंकि वो न्याय मांग रही है लड़की होने का, आज जब उसको सत्रह बीस बाईस साल बाद छोड़ने को मजबूर कर दिया। मैं छह रातों से डेढ़ घंटे से ज्यादा नहीं सोई हूं, दवाइयां खा रही हूं, फिर भी मुझे नींद नहीं आ रही है। तो आप सोचिए कि क्या मेरे साथ बीत रही होगी।
राधिका, ये कहा जा रहा है कि तमाम आपकी पार्टी के नेता जो भी छोड़ के जा रहे हैं congress पार्टी, वो ये हिंदू धर्म वाला हवाला दे रहे हैं, हिंदू धर्म को मानते हैं, चाहे उनके बारे में बोलते हैं इसलिए पार्टी से किनारा कर रहे हैं, चाहे गौरव वल्लभ हो, चाहे आपके गुजरात के नेता थे। क्या आपको लगता है कि आप भी bjp में जाने का आपने मन बना लिया, इस वजह से इस तरह के बहाने आपके पास आ रहे हैं, ये आरोप लग रहा है कांग्रेस की तरफ से?
देखिए, जब मेरे साथ अन्याय हो रहा था तब कांग्रेस चुप थी, जब मुझे कमरे में बंद किया गया तब कांग्रेस चुप थी, जब मैं न्याय मांगती रही, गुहार करती रही, छह दिन मैंने चुप्पी रखी, कांग्रेस ने एक शब्द नहीं कहा। मैं बोलती रही कि घर का मामला है, वो आदमी लगातार मीडिया में बाइट देता रहा, वहां के लगातार मीडिया में लोग बोलते रहे, वो उस मंच पे बैठा रहा, मैं फिर भी पालन कर रही थी हर नियम का। तो उसके बाद अब क्योंकि उनके पास कोई सफाई नहीं है, वो कैसे, वो जानते हैं कि वो गलत है, वो एक्सेप्ट कर चुका है आदमी कि उसने अंदर से दरवाजा बंद किया था, तो अब उन्होंने किसी ना किसी तरह मेरे कैरेक्टर पे जाना है। और ये हर बार तो नहीं हो सकता, एक आदमी झूठ बोल रहा है, दो आदमी झूठ बोल रहे हैं, हर इंसान झूठा है और सिर्फ सच्चे rahul gandhi और प्रियंका गांधी है, और कोई इस दुनिया में सच्चा नहीं है। सिर्फ rahul gandhi, प्रियंका गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे जी हो गए, जयराम रमेश हो गए, सचिन पायलट हो गए, यही सच है। बाकी तो पूरा देश झूठा है। वो हर आदमी झूठा है जो मोदी सरकार को वोट दे रहा है, वो हर जना झूठा है जो जाके bjp ज्वाइन कर रहा है। मैं कोई पार्टी नहीं ज्वाइन कर रही। मेरे लिए अभी बहुत ही आ, ऐसी स्थिति है कि मैं अभी मानसिक तौर से बहुत पीड़ित हूं। मैं अपने आ, आ, वकीलों से बात कर रही हूं कि कैसे मैं इस पे एफ I R कर सकती हूँ, क्या कार्रवाई। जब पार्टी मेरे को न्याय नहीं देगी तो न्याय तो लेना पड़ेगा। मैं सत्रह साल की उम्र से लोगों के न्याय की लड़ाई लड़ रही हूं और जब मेरे साथ अन्याय हो रहा है और मैं चुप रह जाऊं तो मैं कैसे पब्लिक में जाके कभी कह सकती हूँ कि मैं आपकी न्याय की लड़ाई लड़ूंगी।
सिर्फ राम मंदिर जाने की वजह से आपके खिलाफ कार्रवाई हो रहा है।
ये सब कुछ शुरुआत तब से हुई। मेरे को आप देखिए लगातार कि मैं जब राम मंदिर गई हूं उसके बाद से आप खुद ही देखेंगे मैं चैनल्स पे कितना कम जाने लग गई। जो लगातार मैं जिस तरीके से आप देखिए मैं तो किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को अटैक करती आई हूं। और जिस दिन मेरे साथ ये घटना हुई उस घटना होने के आठ मिनट पहले ए एन आई, पी टी आई, आपका चैनल news eighteen सब आके मुझसे बाइट लेकर गए थे, जिसमें मैंने लगातार मोदी सरकार से लेकर हर जने के खिलाफ बोला था और बहुत ही अटैकिंग मोड में बोला था। तो ढाई मिनट में तो कोई ऐसे प्लानिंग करके जा नहीं सकता। मेरा हर ट्वीट आज भी अवेलेबल है, मैं किसी चीज को नहीं डिलीट कर रही हूं क्योंकि मैं लगातार सच्चाई उठाती हूँ। और जैसा मेरा पार्टी कहती रही, मेरी पार्टी ने कहा संविधान की बात पे उनको घेरो कि वो संविधान बदलेंगे, मैंने घेरा, चाहे ऐसा कुछ नहीं था। जो पार्टी ने बोला कि उनको इस बात पे घेरो, पार्टी ने बोला मणिपुर पे घेरो, पार्टी ने बोला कर्नाटक पे घेरो, पर जब खुद की बेटी की बात आई तो जिस लड़की को आप, जिस प्रवक्ता को आप ये लगातार कहते थे कि संविधान के ऊपर ये आरक्षण खत्म कर देंगे, इस मुद्दे के ऊपर घेरो भारतीय जनता पार्टी को, जो वो जैसे जैसा पार्टी कहती थी हम करते रहे, चाहे वो सच था चाहे वो झूठ था। कहां संविधान बदल रहा है मैं नहीं जानती, मैंने कहीं नहीं ऐसा देखा। कहां आरक्षण खत्म हो रहा है मैंने ऐसा कहीं नहीं देखा। लेकिन पार्टी क्योंकि कहती थी, एक congress पार्टी की प्रवक्ता जिम्मेदार होने के नाते मैंने लगातार अपना दायित्व निभाया। लेकिन जब पार्टी का दायित्व निभाने की बात आई, बाईस साल सेवा करने के बाद मुझे ये नतीजा मिलेगा मैंने अपने जीवन में नहीं सोचा था। अभी भी मेरे हाथ ठंडे हैं और पसीना बंद नहीं हो रहा, तो सोचिए मेरे लिए कितनी भयानक स्थिति है ये।
राधिका जी, एक सवाल है, आप कह रहे हैं कि राम मंदिर में जाने और राम लल्ला के दर्शन करने की वजह से आपका विरोध हो रहा है और आपकी पार्टी के पूर्व नेताओं ने भी ऐसा कहा है, चाहे वो गौरव हो और और भी दूसरे नेता, लेकिन तीन ऐसे नेता हैं जो राम मंदिर के दर्शन करने भी गए और उन्हें पार्टी ने टिकट भी दिया।
जी
चरणजीत सिंह चन्नी हो, विक्रमादित्य हो, दीपेंद्र हुड्डा हो, तो उनको तो पार्टी ने टिकट भी दिया।
चलिए,
और
बहुत बहुत साधुवाद, आपने तीन नाम गिराए। चरणजीत सिंह चन्नी जिनके खिलाफ ऑलरेडी महिला को छेड़ने का केस है, विक्रमादित्य सिंह कौन है, जिस तरीके से हिमाचल में जो हमने देखा जो पार्टी के खिलाफ काम हुआ, कौन किसमें उसमें लिप्त था सब जानते हैं। उनको पार्टी उन्होंने पार्टी को किस तरीके से धमकाया, वो पार्टी पे हावी पड़े तो उनकी जीत हुई। तो यही बात है, जो पार्टी पे हावी पड़ जाएगा उसको कोई कुछ नहीं कर पाएगा। जो पार्टी से, या तो आपके पास ऑप्शन है, या तो आप पार्टी पे हावी पड़िए या आप पार्टी छोड़ दीजिए या पार्टी आपको निकाल देगी। तो जहां पे जिसको सूट कर गया, हमने देखा था विक्रमादित्य सिंह ने ही तो कहा था ना क्या क्या चीजें कही थी जब राज्यसभा का चुनाव हुआ था, वो आप लोग मुझसे बेहतर जानते हैं। चन्नी साहब का भी आपको पता है, वहां पे भी महिला को उत्पीड़न का केस है और उसको मुख्यमंत्री बनाया गया आदमी को। तो पार्टी की क्या महिला न्याय की नीति है, वो चरणजीत चन्नी तो उसका जीता जाता एग्जाम्पल है, और दीपेंद्र हुड्डा जी भी सब जानते हैं किस तरीके से हरियाणा में कांग्रेस के खिलाफ काम करके सरकार बने ना बने, मुख्यमंत्री बनने के षड्यंत्र सबके सामने है। मैं आज मैं हमेशा से साफ साफ बोलती आई हूं और आज भी बोल रही हूं, ये लोग वो लोग हैं जो खुद ही पार्टी के अंदर बैठ के पार्टी का नुकसान करते हैं। तो पार्टी अपना ही नुकसान करती है। और लगातार मैं फिर बोलूंगी, ये सारा मुद्दा जो है इस बात की तकलीफ है कि कोई भी क्यों राम मंदिर हो, और यही लोग गए हैं जो पार्टी को आंखों दिखाने की हिम्मत करते हैं या जो पार्टी छोड़ गए। आप मुझे बताइए, जो पार्टी में रह रहा है, डर के रह रहा है, उनमें से कौन हिम्मत करके चला गया? कोई नहीं।
मैम एक सवाल है मेरा कि अभी rahul gandhi ने एक लेटर लिखा था कर्नाटक के सी एम को और कहा कि जो प्रज्वल रेवन्ना कांड हुआ है जो एक पूरा, उसमें उन्होंने कहा कि bjp के नेताओं को पता था, उसके बावजूद कैंपेन किया।
जी जी जी
उसमें लेटर में लिखा कि मणिपुर का कांड हो, महिला पहलवानों का हो, rahul gandhi ने कहा कि congress पार्टी की नैतिक जिम्मेदारी है कि पीड़ित महिलाओं के साथ लगभग एक एक तीन से चार दिन हुए।
जी जी ये कब लिखा था लेटर, कब लिखा था? उससे पहले rahul gandhi जी को मैंने अपनी पीड़ा बताई थी। मैंने मैसेज करके आ, उनके दोनों ओ एस डी को अपनी पीड़ा बताई थी, rahul gandhi जी को मेल भी करी थी। उम्मीद का इंतजार कर रही थी कि शायद rahul gandhi जी अपनी पार्टी की कार्यकर्ता जो बाईस साल अपने जीवन का इस पार्टी को दे चुकी है, उसकी भी व्यथा सुनेंगे, उसकी भी पीड़ा सुनेंगे और बोलेंगे कि कोई न्याय लिया जाएगा। पर नहीं, उन्होंने क्या bhupesh baghel को चिट्ठी लिखी? उन्होंने क्या दीपक बैज जी को चिट्ठी लिखी? उन्होंने क्या मुझे चिट्ठी लिखी कि राधिका हम तुम्हारे साथ हैं, तुम फिक्र मत करो? ऐसे समय में अगर आपका शीर्ष नेतृत्व सिर्फ इतनी लाइन बोल दे कि हम तुम्हारे साथ खड़े हैं, तुम्हें न्याय मिलेगा, ये तक किसी की भी हिम्मत नहीं है। और मैं बहुत जिम्मेदारी से बात कहती हूं, चाहे rahul gandhi हो, प्रियंका गांधी जी हो, मल्लिकार्जुन खड़गे जी हो, जयराम रमेश जी हो, सचिन पायलट जी हो, bhupesh baghel जी हो, किसी के अंदर भी रीढ़ की हड्डी नहीं है। एक इंसान के अंदर भी रीढ़ की हड्डी नहीं है कि वो लड़की को आके ये कह सके कि हम तुम्हारे साथ खड़े हैं, तुम्हें न्याय मिलेगा। कोई भी नहीं, सब के सब स्पाइनलेस है और सब के सब सिर्फ झूठे कामों में लगे रहते हैं। इधर के लिए बात करो, इधर के लिए बात करो, अरे अपना घर टूट रहा है, अपना घर बर्बाद हो रहा है, घर को तो बचा लो, फिर जाके किसी और की आवाज बनो।
मैम आपका एक आरोप था, बेसिक जांच भी नहीं हुई, कोई आरोप लगाता है, आपके आरोप गलत भी हो सकते हैं, आपको लगता है congress पार्टी ने?
जी जी
और दूसरा इसी से एड ऑन सवाल है, महिला सभा के अध्यक्ष आपकी अलका लांबा हैं, नीटा डिसूजा हैं, प्रियंका जी हैं, तमाम महिला, किसी सुप्रिया श्रीनेत है, टी वी पर लगातार बोलते, किसी ने आपको एक बार फोन करके पूछा कि मैं आपके जांच तो कराऊंगी एटलीस्ट जो हो वो बाद में होता रहे?
जी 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 जो आपने कहा, मैं लगातार जांच की बात कर रही थी। जैसा मैंने कहा, एक शो कॉज नोटिस भी छह दिन में उस आदमी को नहीं भेजा गया। कोई भी जांच शुरू होने के लिए पहले दोनों पार्टी को शो कॉज नोटिस भेजा जाता है, जो आरोप भी लगा रहा है और जो आरोपी है उस पर भी। किसी को शो कॉज नोटिस नहीं आया, कोई कार्रवाई नहीं करी गई। रही बात अलका लांबा जी की, मुझे कोई कॉल नहीं आया, वो मुझे बहुत अच्छे तौर से जानती है, व्यक्तिगत तौर से जानती है। उन्होंने एक फोन करके भी नहीं पूछा राधिका तुम्हारे साथ क्या हुआ।
मैं तुम्हारी बड़ी बहन हूं, मैं मदद करूंगी। चलिए सुनती तो किसी ने सुना भी नहीं। नेटा डिसूजा को जब मैंने ये बात बताई तो उन्होंने कहा चुप रहना, चिल्लाने लगी। मनीष चतरथ जी भी ये बातें सुन रहे थे क्योंकि स्पीकर फोन ऑन था और उन्होंने मुझे स्वयं सामने से बताया था। तब मुझे चुप रहने को कह दिया गया, डराया धमकाया। और मैं लगातार कुछ वीडियो शेयर करती थी, जैसे कभी देखिए मैं लगातार कोई भी अगर धर्म गुरु कुछ ऐसा काम करता था जैसे राम रहीम हो गए, तो मैं वो बात सोशल मीडिया पे शेयर करती थी। एक ऐसा ही वीडियो मैंने एक आ, शेयर किया था आ, कि एक आ, आदमी आ, फादर है, क्रिश्चियन समाज का वीडियो था कि वो बिस्लरी की बोतल से लोगों पे पानी फेंक रहे हैं और लोग कूद रहे हैं। तो नेटा डिसूजा ने मुझे फोन करके उस समय भी धमकाया था कि कैसे तुम ये वीडियो शेयर कर रही हो। तो मैंने तब भी कहा था कि मैं हमेशा अपने धर्म के लोगों को अगर वो कोई भी गलत करता है तो बोलती हूँ, तो मैं गलत बात कर रही हूँ क्योंकि ये प्रेशर बनाया गया कि हम जिस पार्टी से आते हैं वहां पे हमारा नेतृत्व गुस्सा हो जाएगा। और मेरे को मैसेज भी है आज भी वो, और वो लिख के बोली कि पैस्टर नाराज हो रहे हैं, congress पार्टी का ये स्टैंड है। अगर मैं किसी का सामने लेकर आ रही हूं कि वो लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं, बिस्लरी का पानी उनके ऊपर डाल के और वो तड़प के लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं, तो मैं तब आ, तब मेरे पे सवाल आएगा। मैं किसी और धर्म के लिए, क्रिश्चियंस के लिए कुछ सिर्फ रियलिटी दिखा दूं, मैंने किसी धर्म पे सवाल नहीं उठाया था। मैं खुद एक कॉन्वेंट ऑफ जीसस में स्कूल से पढ़ी हुई हूँ, हमारे दिन की शुरुआत चर्च जाके होती थी और तब भी मुझ पे ये आरोप लगाए थे। तो ये दिखाया जाता था कि सिर्फ तुम हिंदू धर्म को फॉलो करती हो, तुम बाकी धर्म के खिलाफ हो। जो लड़की खुद एक माइनॉरिटी स्कूल से पढ़ के आई हुई, उस पर ये इल्जाम लगाना कि मैं एक धर्म के खिलाफ हूँ, ये नेटा डिसूजा का किया हुआ है, जो महिला congress की पूर्व अध्यक्षा रही है। और मैं मानती हूँ कि शायद पार्टी ने अगर कुछ समय में एक अच्छा डिसीजन लिया था तो वो ये था कि नेटा डिसूजा को महिला congress से हटाया, जिस तरीके से उन्होंने मुझे बोला कि तुम चुप रहो। लेकिन जो नई भी बनी, जो खुद जाके दूसरी पार्टी में rahul gandhi जी को पप्पू पप्पू बोल के आई थी, आज महिला congress की अध्यक्ष है, वो भी एक बार फोन करके नहीं बोली। और सुप्रिया श्रीनेत जी, उनसे भी मेरी लगातार बात होती है, मैं उनसे हमेशा पूछती हूँ कि लाइन क्या है। हाँ, उन लोगों ने एक कार्रवाई जरूर करी, जब मैंने अपना इस्तीफा दिया तो सबने मुझे ट्विटर से अनफॉलो जरूर कर दिया। देखिए, ये न्याय का तरीका है। किसी ने एक बार मुझसे पूछा नहीं कि तुम पार्टी छोड़ के जा रही हो, मैं कोई पार्टी में दूसरी में तो गई नहीं हूं, अपनी पीड़ा ही तो मैंने जाहिर करी है। किसी ने मुझसे बात नहीं करी, पर ट्विटर पे अनफॉलो कर दिया। तो उनकी क्या राय है, आप स्वयं आपके सामने है।
मैम एक सवाल।